खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी? पहला, खोरठा लेख परंपरावादी ना जनवादी पाठ केकर लिखल लागे? पहला का ए, डॉक्टर बी एन ओहदार के। खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी कौन किताबें शामिल है? दूसरा के बी, खोरठा निबंध। तीसरा, खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी कैसन रचना लागे? तीसरा के ए, विचार प्रधान। चौथा, खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी निबंध के जैर भाव की है? चौथा के जनवादी हवेक चाही। खोरठा लेखन कौन विषये जोर दियल गेल है? पांचवा सी, जनवादी। छठा, खोरठा लेख परंपरावादी ना जनवादी विषय पर एगो लेख लिखेक बात कहल रहे, कौन बात रहे? छठा के बी, बोकारो खोरठा कमेटी। खोरठा लेख परंपरावादी ना जनवादी विषय पर एगो लेख लिखेक बात कहल रहे, बोकारो खोरठा कमेटी। शिवसागर किनखर रचना हके? सातवां के ए, दलेल सिंह के। आठवां, खोरठा लेखन कैसन है बा हवेक चाही पर लेखक की सोचला? आठवां के डी, खोरठा लेख कोन्हो दोसर तेसर भाषाक लेखनेक अनुसार हवेक चाही। खोरठा लेखनेक घेंचाई गली बंधन हवेक चाही। खोरठा लेखन हवेक चाही, ई सभे हवेक चाही। नौ, साहित्य लेखन परंपरा बा चाइल में आइल आदर्श व्यक्ति आदर्श जीवन में आइल आदर्श शब्द के की अर्थ लेल गेल है? नाइन के डी, ई तीनों, कपोल कल्पना, गुड़ चिरा खाय के, खमख्याली विचार, ई तीनों। 10, आदर्श शब्द के लेखक की मानल हथ? 10 का ए, मरीचिका। 11, मार्क्सवादी विचारधारा के साहित्य पर का प्रभाव पड़ल रहे? 11 का डी, ई सभे, ज्ञान विज्ञान पर बल, तर्क वितर्क पर बल, वास्तविकता पर बल।
बारह। साहित्यकारेक लिखल रामकृष्ण पर आदेश आदर्श कर बारे लेखक की विचार देल हत? साहित्यकारेक लिखल रामकृष्ण पर आदर्श कर बारे लेखक की विचार देल हत? बारह डी। मेनक उड़ान लागे। एखनेक आदर्श खाम ख्याली विचार लागे। एकर में यथार्थ बा आया से कोन्हो नाताय गोताय नखे। ई सभे विचार देल हत। तेरह। रामकृष्ण कर चरित्र पर लेखक कैसन विचार राखल हत? तेरह के ए। आदर्शहीन चरित्र बतवल हत। चौदह। साहित्यकारेक कौन कर्तव्य नाय लागे? चौदह के डी। कोपोल कल्पनाय साहित्य लिखेक। पंद्रह। खोरठा लेखन परंपरावादी खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी पाठे रामकथा आर महाभारत कथा के परंपरावादी साहित्य मानेक ओकर बारे की कहल हत? पंद्रह के डी। बेस पातर के बेकार देखवल गेल हे। परंपरावादी साहित्य बेकार के बेस देखवे चेष्टा करल गेल हे। परंपरावादी साहित्य अवगुणे अवगुणे भरल हे। पंद्रह के डी। सोलह। खोरठा लेखक खातिर जनवादी हेवेकटा कैसन रहतै? सोलह के बी। उचित। खोरठा लेखन खातिर जनवादी हेवेकटाय कैसन रहतै? उचित रहतै। सत्रह। खोरठा लेखन खातिर परंपरावादी हेवेकटा कैसन हेवत? सत्रह के बी। अनुचित। अठारह। गा कोकिल बरसा पावक कन नष्ट भ्रष्ट हो जीर्ण पुरातन। सुमित्रानंदन पंत कर ई कविता कौन निबंधे देल गेल है? अठारह के बी। खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी। उन्नीस। ई निबंधे केकर केकर लेखकें गुण गावल हत? उन्नीस का ए।
शंबुक, कर्ण, एकलव्य और दुर्योधन के। शंबुक के कौन मारल रहे? शंबुक के कौन मारल रहे? बीस का ए, राम। इक्कीस, रामकृष्ण पर रामकृष्ण कर चरित्र पर लेखक कैसन विचार राखल हथ? इक्कीस का ए, आदर्शहीन चरित्र बतवल हथ। बाईस, ई निबंधे लेखक खोरठा लेखन खातिर की कहेल खोजो हथ? बाईस का ए, पहले लेखनीक एक बेस नीति बनवल जाए। तेईस, साहित्यकारेक लिखल रामकृष्ण कर आदर्श कर बारे लेखक की विचार देल हथ? साहित्यकारेक लिखल रामकृष्ण कर आदर्श कर बारे लेखक की विचार देल हथ? तेईस के डी। ई सभे। एकर में यथार्थ बा आया से कोनो नाता गोता नखे। मनेक उड़ान लागे। एखनिक आदर्श काम ख्याली विचार लागे। ई सभे। चौबीस, खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी पाठे रामकथा और महाभारत कथा के परंपरावादी साहित्यिक माने ओकर बारे की कहल हथ? चौबीस के डी। बेस पात्र के बेकार देखवल गेल है। परंपरावादी साहित्य अवगुणे अवगुण भरल हे। परंपरावादी साहित्य बेकार के बेस देखवेल चेष्टा करल गेल हे। ई सभे बात कहल गेल है। पच्चीस, साहित्य में जनवादी विचारधाराक बारे लेखक कहल हथ? पच्चीस के डी। सोब भाषाक साहित्य जनवादी प्रकृतिक होवेक चाही। खोरठा भाषाक साहित्य जनवादी होवेक चाही। आइस जनवादी विचारधारा नावा जुगेक मांग हवे। आइस जनवादी विचारधारा नावा जुगे के मांग हकै। पच्चीस के डी। छब्बीस, खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी निबंधे कौन कौन खोरठा किताबेक नाम लिखवैया देल हथ? छब्बीस के डी।
आपने घारे बेचारा बइन रहिह, ना पूछ हमिन हियाँ कइसे जीअ ही। ई कौन पाठे कहल गेल हे? सत्ताईस के सी, खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी में। अट्ठाईस। खोरठा लेखन परंपरावादी ना जनवादी कर लेखक निष्कर्ष रूपे की कहल हथ? अट्ठाईस के डी, ई सोभे विचार कहल हथ। खोरठा लेखन के पहाड़ी झरना के जैसे तैसे फूट जाय, जन्ने तन्ने बोहे दय। एगो बेस ठाँवे ओकरा बाँध देल जाय। ऊ पानीक धार से जमोट कइरके ओकर में टरबाइन घुरावल जाय तो बिजली चाँड़े पैदा होवेत। गोटे दुनिया आलो हेलक। ई सोभे कहल हथ।